आइए बच्चों, आज हम नहर या कैनाल के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये सिंचाई का एक बहुत उपयोगी साधन है। नहर एक कृत्रिम खाई होती है जो साधारणतः समलंबाकार यानी कि ट्रेपेजोइडल शक्ल में होती है। ये भूमि की सतह पर बनाई जाती है और नदी, झील तथा जलाशय के पानी को खेतों तक पहुंचाती है। अब चूंकि नहर बनाने के लिए भी सिविल इंजीनियरिंग का उपयोग बहुत महत्वपूर्ण है, तो ये सिंचाई इंजीनियरिंग या आपके IRRIGATION ENGINEERING का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जहाँ पर इसके बारे में विशेषकर हमको डिटेल में जानकारी होना आवश्यक है। नहरों की किस्म। नहरों को कई प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे कुछ वर्गीकरण तो इस प्रकार से हैं कि आर्थिक लाभ के हिसाब से भी नहरों को बांटा गया है। जैसे उत्पाद नहरें, यह वह नहरें होती हैं जहां नहरों की मरम्मत इत्यादि में जो सरकारी खर्चा या किसी पार्टी का जो खर्चा होता है, उसके अलावा खर्चा का मतलब जिसके अंदर रखरखाव है, मेंटेनेंस है आदि कार्यों के लिए जो लगता है धन, उसके अतिरिक्त लगभग साढ़े छः प्रतिशत से अधिक का राजस्व सरकार के प्रति जो नहरें उपार्जित करवाती हैं उन्हें हम लोग उत्पाद नहरें कहते हैं। इन नहरों से जो जल प्राप्त होता है उसके ऊपर शुल्क लगाया जाता है, जो सरकार टैक्स के रूप में किसानों से या अन्य जो कंपनियां हैं जिनको जल पहुंचाया जाता है या किन्हीं व्यक्तियों को पहुंचाया जाता है, उस रूप में एकत्रित किया जाता है। तो इन्हें उत्पाद नहरें या प्रोडक्शन नहरें कहा जाता है, जिससे हमें फ़ायदा होता है। हमें इतना मतलब राजस्व राजस्व के रूप में सरकार को फ़ायदा होता है।
अगला वर्गीकरण है प्रदाय स्रोत स्रोत किस्म के अनुसार वर्गीकरण। इनमें आता है, पहला आता है स्थायी नहर या परमानेंट कैनाल। अभी जो स्थायी नहरें होती हैं उनका जो मुख्य स्रोत होता है वह स्थायी स्रोत होता है, जो खासकर जो नदियाँ या ले, या लेक हैं या जो झीलें हैं जिनमें सारे साल पानी रहता है। ये मुख्यतः पहाड़ी इलाकों से जमी हुई बर्फ़ के पिघलने के कारण उनमें जल बहता रहता है। निरंतर जल बहने वालों के कारण उनमें जो जल का स्रोत है ये स्रोत स्थायी रहते हैं। इनमें कोई जल के की गहराई में परिवर्तन नहीं होता है। सारे साल जल मिलने के कारण इन्हें स्थायी स्रोत कहा जाता है। तो जो इनसे निकलने वाली नहरें होती हैं उन्हें परमानेंट नहरें कहा जाता है या पेरिनियल CANALS भी कहा जाता है। तो इन नहरों का जो अनुलंब ढाल है, अनु अनुलंब ढाल यानी लंबाई के अनुदिश जो ढाल आता है, लॉन्गिट्यूडनल ग्रेड जिसे कहा जाता है इंग्लिश में। फिर है अनुप्रस्थ काट तथा या जिसको इंग्लिश में क्रॉस सेक्शन कहा जाता है। ये सब निसरण की आवश्यकता के अनुसार, यानी जो कैनाल की जो डिज़ाइनिंग है उसके अंदर लॉन्गिट्यूडनल स्लोप है आपका या क्रॉस सेक्शन एरिया है नहरों का, ये सब क्या है, जो नहरें बनाई जाती है उनकी आवश्यकता के अनुसार उनको डिज़ाइन करके बनाया जाता है ताकि हमारा जो निसरण है नहरों का वो भी लगातार बना रहे, रुके नहीं। तो इन्हें परमानेंट इसीलिए कहा जाता है कि इनकी डिज़ाइनिंग प्रॉपर होती है। नहरों में पानी पर नियंत्रण रखने के लिए चिनाई या सीमेंट कंक्रीट के स्थायी कार्य बनाए जाते हैं। ये नहरें यदि मुख्यतः बर्फ से पिघलने वाली नदियों के से स्रोत का जल का स्रोत लेती हैं और ये संपूर्ण वर्ष वर्ष तक पानी की सप्लाई करती हैं। जिन स्थानों पर पानी की आवश्यकता संपूर्ण वर्ष भर के लिए रहती है, चाहे पीने के लिए आवश्यकता हो, चाहे खेती बाड़ी के लिए आवश्यकता हो, ये परमानेंट कैनाल इसकी आपूर्ति पूर्ण करते हैं। इन बारहमासी नहरों को मुख्यतः पेरिनियल कैनाल या बारहमासी नहरें कहते हैं। इसके अलावा जो दूसरी नहरें हैं जिन्हें बाढ़ नहरें कहा जाता है या इंग्लिश में इनंडेशन कैनाल भी कहा जाता है, ये नहरें प्राय नदियों में से ही ली जाती है, लेकिन केवल बाढ़ के पानी के ही दिनों में इनसे जल नहरों में आता है। नदी का पानी इनमें मोड़ने के लिए बियर या बैराज जैसी कोई स्थायी कार्य की आवश्यकता नहीं होती है, केवल हेड रेगुलेटर की आवश्यकता होती है। जब नदी में बाढ़ आती है तो उसका पानी का तल ऊंचा हो जाता है और हेड रेगुलेटर जब खोल दिया जाता है तो नहर में आवश्यक पानी बह जाता है, बहा दिया जाता है। वर्षा के बाद जब बाढ़ का स्तर नीचे आता है तो नदी में बाढ़ का स्तर नीचे आता है क्योंकि नदी का तल भी नीचे हो जाता है, तो ये नहर में आने वाला पानी बंद स्वतः ही बंद हो जाता है। इस नहर का अनुप्रस्थ काट खंड यानी क्रॉस सेक्शनल एरिया नियमित नहीं होता है, यानी परमानेंट कैनाल के की तरह इसमें कैनाल में कंक्रीट लाइनिंग या इस तरह की चीज स्थायी रूप से बनाई गई कोई परतें नहीं होती है। ये प्राकृतिक रूप से बनी खाइयों के भांति होती है इनंडेशन CANALS, जहाँ से जल केवल बाढ़ के दिनों में बहा जाता है। अगला जो नहरों का वर्गीकरण है वह नहर के कार्य अनुसार वर्गीकरण होता है, based on functions of canal, जिसमें पहला आता है सिंचाई नहर या IRRIGATION कैनाल। सिंचाई नहर केवल सिंचाई के पानी के के लिए उपयोग में ली जाती है। फीडर नहर का कार्य आगे वाली नहरों को मात्र पानी देने के लिए ही काम में लिए की ली जाती है। सिरहिंद फीडर और Rajasthan नहर फीडर इस नहर के उदाहरण हैं। ये केवल जल आपूर्ति के कार्य को ही पूरा करती हैं। इसके अलावा अगला किस्म है नौकायान, नौका चालन नहरें या नेविगेशनल कैनाल। इन कैनालों की गहराई अधिक होती है और प्रवाह की गति बहुत कम रखी जाती है। इनका मुख्य उद्देश्य पानी वाले जहाजों का आवागमन बनाए रखना है। इनके उदाहरण हैं पनामा नहरें, सवेज नहरें।
इन नहरों का पानी बिजली घरों तक ले जाया जाता है, जहां वह जनरेटर को चलाता है और बिजली उत्पन्न होती है। जनरेटर के टरबाइन को रोटेट करने में इस पानी के प्रेशर का उपयोग किया जाता है, जिसकी वजह से रोटेटर घूमते हैं और बिजली का उत्पादन होता है। Nangal handle channel power canal का एक उदाहरण है। नहरों के महत्व तथा विस्तार के अनुसार उनका वर्गीकरण, जिसमें पहला आता है मुख्य नहर या मेन कैनाल। यह नहर नदी या झील से सीधा पानी लेती है। इन नहरों से पानी की मात्रा बहुत अधिक होने के कारण इनमें से मोगे या आउटलेट नहीं लिए जाते हैं। ब्रांच व वितरक नहरों के लिए ये फीडर का काम करती हैं। अगली किस्म है ब्रांच कैनाल या ब्रांच नहर। ब्रांच नहर मुख्य नहर में से निकलती है। वास्तव में जिस क्षेत्र में सिंचाई करनी होती है वहां तक मुख्य नहर जब पहुंच जाती है तो मुख्य नहर से एक दो ब्रांचों में बांट दिया जाता है। प्रत्येक ब्रांच के लिए अलग अलग क्षेत्र निश्चित होते हैं। इन नहरों में से भी प्राय सिंचाई नहीं की जाती, लेकिन नहर के पास यदि कोई ऊंचा क्षेत्र है तो जो किसी वितरक नहर के कमांड में नहीं आता है। अगली किस्म है खाल या गुल नहरें, जिन्हें इंग्लिश में वाटर कोर्स भी कहा जाता है। ब्रांचों, वितरकों या माइनरों पर खुले मोगे से निकलने निकला पानी खालों द्वारा ही खेतों तक पहुंचाया जाता है, जहां इसमें सिंचाई के लिए जल को उपयोग किया जाता है। ब्रांच कैनाल का ये एक चित्र है जो मद्रास में स्थित है।
ये एक मुख्य कैनाल का चित्र है जो रोमानिया में है। इसकी गहराई भी बहुत अधिक है, जैसा कि आपको स्पष्ट हो रहा है। इस चित्र की सहायता से आपको किस प्रकार से मुख्य नहर से नदी नदी से होते हुए मुख्य नहर और ब्रांच कैनालों में जल को वितरित किया, कर दिया जाता है, से स्पष्ट हो जाएगा। खेत तक, खेत खेत तक पहुँचते पहुँचते वो कैसे अलग अलग ब्रांच नहरों से होते हुए, माइनर्स में आते हुए, खेत में मोगों से होते हुए जल पहुँचता है, ये स्पष्ट हो जाएगा। यह चित्र भी इसी प्रकार के डिस्ट्रीब्यूशन को दर्शा रहा है कि किस प्रकार से मेन कैनाल से ब्रांच कैनाल ब्रांच कैनाल से डिस्ट्रीब्यूटरी या माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी से होता हुआ जल खेतों में पहुँच रहा है, उसका एक उदाहरण मात्र है।